नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Objective Center पर। यह हमारा वेल्डिंग का दूसरे चैप्टर का पांचवा वीडियो है। जिन लोगों ने पिछले वीडियो नहीं देखा है वो लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहां पर हमने एक लिंक दिया है, उस लिंक पर क्लिक करके आप अपना सारा पिछला वीडियो का लिंक पा जाएंगे। तो उस पर क्लिक करके आप अपना पिछला वीडियो देख पाएंगे। चलिए शुरू करते हैं उसी के आगे का क्वेश्चन। फोर्ज वेल्डिंग की जाती है मशीन शॉप में, वेल्डिंग शॉप में, फिटिंग शॉप में, स्मिथी शॉप में। तो देखिए जो फोर्ज वेल्डिंग होता है इसे स्मिथी शॉप में किया जाता है। यह हमारा भेल टेक्नीशियन बी में आया हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए जो फोर्ज वेल्डिंग होता है यह स्मिथी शॉप में की जाती है। इस प्रक्रिया के अंतर्गत वेल्ड किए जाने वाली सतहों को भट्टी में प्लास्टिक अवस्था तक गर्म करते हैं और इसके बाद हथौड़े की सहायता से पीटकर वेल्ड कर दिया जाता है। वेल्ड करने से पहले दोनों सतहों पर बनी ऑक्साइड की परत को पीट पीट कर हटा दिया जाता है। एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रक्रियाओं में से किसमें ताप ब्लैक स्मिथ फायर के द्वारा निर्माण किया जाता है? Forge welding, spot welding, projection welding, seam welding. तो नाम से स्पष्ट होगा, पिछले क्वेश्चन से भी स्पष्ट हो गया होगा, वह हमारा फोर्ज वेल्डिंग होता है कि फोर्ज वेल्डिंग में ताप ब्लैक स्मिथी फायर का निर्माण किया जाता है और ये एक प्रेशर वेल्डिंग है। एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन है कि कम गर्म इनपुट इलेक्ट्रोड वेल्डिंग का उपयोग वेल्डिंग प्रक्रिया करने का लाभ क्या है? वेल्ड धातु की उच्च गुणवत्ता, विरूपण और वारपेज कम है, सरफेसिंग सभी स्थिति में किया जा सकता है, बहुत पतली परत वेल्ड धातु की लगा सकते हैं। तो कम गर्म इनपुट इलेक्ट्रोड वेल्डिंग का उपयोग वेल्डिंग प्रक्रिया करने का जो लाभ होता है वह रहता है कि विरूपण और वारपेज कम है। एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन है कि वेल्डिंग करते समय वेल्डिंग टार्च टिप की स्थिति किस एंगल रेंज पर होती है? तीस से चालीस, पैंतालीस से पचपन, साठ से पचहत्तर, अस्सी से नब्बे। तो वेल्डिंग करते समय वेल्डिंग टार्च टिप की जो स्थिति होती है वह साठ डिग्री से पचहत्तर डिग्री के एंगल पर होता है। तो यहाँ पर सी आंसर करेक्ट होगा। अब एक सौ चालीस नंबर क्वेश्चन कि सिलेंडर को ले जाने व ले आने के लिए सिलेंडर को ले जाया जाता है, यदि सिलेंडर उपलब्ध नहीं हो तो लुढ़काना चाहिए, सरका कर, खींच करके, थोड़ा टेढ़ा करके घुमा कर ले जाना चाहिए। तो देखिए सिलेंडर को ले आने या ले जाने के लिए सिलेंडर को ले जाया जाता है, यदि सिलेंडर उपलब्ध नहीं है तो थोड़ा टेढ़ा करके घुमाकर ले जाना चाहिए। अब एक सौ इकतालीस नंबर का क्वेश्चन है कि धातुओं को जोड़ने की कौन सी अच्छी विधि होती है? वोल्टिंग, रिवेटिंग, सोल्डरिंग, वेल्डिंग। तो देखिए अगर धातु को जोड़ना है तो जो सबसे अच्छा विधि होता है या बेस्ट मेथड होता है वह आपका वेल्डिंग रहता है, क्योंकि यह मजबूत होता है और यह आपका अस्थायी जोड़ भी रहता है और यह जोड़ टिकाऊ और पक्का भी होता है।
एक सौ बयालीस नंबर क्वेश्चन है कि बाईं से दाईं ओर की गई वेल्डिंग को क्या कहते हैं? देखिए अगर आप लोग बाईं से दाईं ओर अगर वेल्डिंग कर रहे हैं तो वह कहलाता है हमारा बैक हैंड वेल्डिंग। तो बाईं से दाईं ओर की गई अगर कर रहे हैं तो वह बैक हैंड वेल्डिंग कहलाता है। और अगर आप लोग दाईं से बाईं ओर वेल्डिंग कर रहे हैं तो वह आपका फॉरहेड वेल्डिंग कहलाता है। और ऊपर नीचे अगर आप लोग करेंगे वेल्डिंग तो ऊर्ध्वाधर वेल्डिंग, और अगर क्षैतिज या हॉरिजॉन्टल में करें तो वह क्षैतिज वेल्डिंग कहलाता है। एक सौ तिरालीस नंबर क्वेश्चन है कि ट्राई स्क्वायर का विनिर्दिष्टीकरण निम्न में से किसके अनुसार किया जाता है? जांचे गए एंगल के अनुसार, ब्लेड की लंबाई के अनुसार, स्टॉक की लंबाई के अनुसार, ब्लेड तथा स्टॉक की सामग्री के अनुसार। तो देखिए ट्राई स्क्वायर का जो निर्दिष्टीकरण हम लोग करते हैं वह करते हैं ब्लेड की लंबाई के अनुसार करते हैं। और जो ट्राई स्क्वायर होता है ये आपका दो प्रकार का होता है, दो, इसके दो भाग होते हैं, एक स्टॉक होता है, दूसरा ब्लेड होता है। स्टॉक और ब्लेड जो होते हैं ये आपके 90 डिग्री के एंगल पर जुड़े रहते हैं। ट्राई स्क्वायर 100 एम एम, डेढ़ सौ एम एम और 200 एम एम साइज में मिलते हैं, तो यह ब्लेड की लंबाई के अनुसार ही रहता है। किस एंगल में सेंटर पंच ग्राउंड होता है? तो देखिए जो सेंटर पंच रहता है वह होता है आपका 60 डिग्री पर। तो यहाँ पर 60 डिग्री हो जाएगा कि सेंटर पंच 60 डिग्री के एंगल पर ग्राइंड किया जाता है। यहाँ पर दोस्तों हम आप लोगों को क्लियर करना चाहते हैं कि किसी किसी बुक में दिया रहता है कि जो पंच होता है यह आपका तीन प्रकार का होता है, जिसमें क्या होता है, एक होता है प्रिक पंच, दूसरा होता है डाट पंच, तीसरा होता है आपका सेंटर पंच। तो प्रिक डाट सेंटर पंच ये हो गया। बट जो प्रिक पंच रहता है ये आपका 30 डिग्री का होता है, डाट पंच ये आपका 60 होता है, और जो सेंटर पंच होता है यह आपका 90 डिग्री होता है। तो ये एक बुक में मैंने पढ़ा था, तो वो मैं बता रहा हूँ कि प्रिक पंच 30 डिग्री, डाट पंच होता है जो 60 डिग्री, सेंटर पंच होता है आपका 90 डिग्री। बट किसी किसी बुक में ये जो डाट पंच और जो सेंटर पंच रहता है इसको एक रेंज में बांट देता है, और यही रेंज आपका रहता है आपका सेंटर पंच का। तो सेंटर पंच आपका कहता है कि दो प्रकार के होते हैं, एक 60 डिग्री वाला सेंटर पंच, एक होता है 90 डिग्री वाला सेंटर पंच। तो यही आपको बताना था कि इसमें बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है कभी-कभी कि सेंटर पंच का ग्राउंड कितना होता है। तो यहाँ पर जो यूपी आर्बिनल ने माना है वह 60 डिग्री एंगल माना है, बट कभी-कभी यह आएगा कि प्रिक पंच कितना होता है तो वह आपका 30 डिग्री हो जाएगा। तो डाट पंच आपका 60 डिग्री हो जाएगा, सेंटर पंच आपका 90 डिग्री होता है। बट यहाँ पर कभी-कभी ये दे देता है ऐसा कि the tip of a centre punch has an angle between 60 degree and 90 degree. तो जो एंगल होता है सेंटर पंच का वह 60 से और 90 डिग्री, 60 और 90 डिग्री का होता है। तो 60 भी और कहीं-कहीं 90 दोनों देखने को मिल जाता है। तो इसे आप लोग क्लियर रखिएगा कि जो यूपी आर्बिनल ने माना है वह 60 डिग्री माना है। अब है 145 नंबर क्वेश्चन कि टैकिंग का क्या उद्देश्य होता है। तो देखिए जो टैकिंग होता है इसका क्या उद्देश्य होता है। ऑप्शन है हिस्सों को इकट्ठा करने के लिए, इसके बाद है ओवर लैपिंग से बचने के लिए, उष्मा प्रभावित जोन से बचाव के लिए, आर्क लव से बचाव के लिए। तो टैकिंग का जो उद्देश्य होता है वह रहता है आपका हिस्सों को इकट्ठा करने के लिए। तो यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, हिस्सों को इकट्ठा करने के लिए। इसके द्वारा वेल्डिंग करने से पहले कार्यखंडों को कुछ जगहों पर टैग किया जाता है, जिससे अंतिम वेल्ड पूरा होने तक घटकों का उचित स्थान संरेखण और एक नियम दूरी में पकड़ा जा सके। 146 नंबर क्वेश्चन है, एक वेल्डिंग विधि का नाम बताइए जिसमें धातु की प्लेटों को जोड़ने के लिए बेस धातु के समान फिलर का प्रयोग बिना किसी दबाव के लिए किया जाता है। Fusion welding, gas fusion welding, forge welding, प्रतिरोध वेल्डिंग। तो उस वेल्डिंग विधि का नाम जो विद्युत धातु की प्लेटों को जोड़ने के लिए बेस धातु के समान फिलर का प्रयोग बिना किसी दबाव के लिए किया जाता है वह होता है फ्यूजन वेल्डिंग। अब है डब्ल्यू पी एस ऑफिस का पूरा नाम क्या है। तो डब्ल्यू पी एस का पूरा जो नाम होता है, सॉरी डब्ल्यू पी एस का पूरा नाम क्या होता है, तो डब्ल्यू पी एस जो होता है वेल्डिंग में, तो इसका पूरा फुल फॉर्म होता है वेल्डिंग प्रोसीड्यूर स्पेसिफिकेशन। तो यहाँ पर इसका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, welding procedure specification. W P S मूल रूप से एक दस्तावेज है जो वेल्डिंग का मार्गदर्शन करता है। यह सभी आवश्यक विवरण देता है जैसे कि धारा, वोल्टेज, भराव सामग्री आदि। तो डब्ल्यू पी एस का फुल फॉर्म आप लोगों ने जान लिया, वेल्डिंग प्रोसीड्यूर स्पेसिफिकेशन। अब एक सौ अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, वह टाइम जिस पर वेल्डिंग करंट वास्तव में मेटल को पिघलाने के लिए बहता है क्या कहलाता है। तो देखिए ये जो होता है यह रहता है आपका वेल्ड टाइम। तो वह टाइम जिस पर वेल्डिंग करंट वास्तव में मेटल को पिघलाने के लिए किया जाता है उससे हम लोग वेल्ड टाइम कहते हैं।
अब है एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन कि फ्लैश वेल्डिंग द्वारा किन पदार्थों को जोड़ा जाता है? निम्न carbon steel, tool steel, stainless steel, उपरोक्त सभी। तो फ्लैश वेल्डिंग द्वारा जिन पदार्थों को जोड़ा जाता है वह रहता है निम्न कार्बन स्टील, टूल स्टील और स्टेनलेस स्टील, यह सभी रहता है। तो यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अब एक सौ पचास नंबर क्वेश्चन, निम्न में से चित्र को पहचानिए, ये कौन सा चित्र है आपको बताना है। Welding electrode, welding cable, holder, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये जो फिगर आपको दिख रहा है यह है वेल्डिंग केबल का। तो ये सब हेयर लाइक कॉपर वायर है और ये कॉपर है, ये आपका हार्ड रबर कोटिंग किया जाता है, फिर इसके अंदर रहता है आपका coated thread cover. Metal transformer में धातु की बूंदों पर बलों को संतुलित समीकरण बताइए। तो जो बलों का संतुलित समीकरण होता है धातु की बूंदों पर, वह आपको बताना है कौन सा होता है। तो ये रहता है F G plus F D plus F E equal to F S plus F V. यहाँ पर बी आंसर करेक्ट होगा। अब है 152 नंबर क्वेश्चन कि मैनुअल मेटालिक आर्क वेल्डिंग प्रक्रिया किस प्रकार की वेल्डिंग है? एक्सट्रूजन, फ्यूजन, फिजन, एक्सथर्मल। तो मैनुअल मेटालिक आर्क वेल्डिंग प्रक्रिया जो रहता है यह एक प्रकार का आपका फ्यूजन वेल्डिंग होता है। तो यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। मैनुअल मेटालिक आर्क वेल्डिंग प्रक्रिया फ्यूजन प्रकार की वेल्डिंग है। आर्क वेल्डिंग प्रक्रमों में सबसे अधिक मैनुअल मेटल आर्क वेल्डिंग प्रक्रम का प्रयोग करते हैं क्योंकि यह प्रक्रम सबसे आसान, सस्ता तथा साधारण उपयोगों के लिए आवश्यक मजबूती प्रदान करने वाला प्रक्रम होता है और इसमें मेटालिक कोर वाला फ्लक्स कोटेड इलेक्ट्रोड प्रयोग किया जाता है। अब एक सौ तिरपन नंबर क्वेश्चन कि इलेक्ट्रोड होल्डर एक डिवाइस है जिसका प्रयोग वेल्डिंग के दौरान इलेक्ट्रोड को ग्रिप करने और कुशलता से चलाने के लिए किया जाता है। यह होल्डर किस धातु से बना होता है? माइल्ड स्टील, कॉपर या एलॉय स्टील, प्लास्टिक, ब्रास। तो इलेक्ट्रॉन होल्डर एक डिवाइस है जिसका प्रयोग वेल्डिंग के दौरान इलेक्ट्रोड को ग्रिप करने और कुशलता से चलाने के लिए प्रयोग किया जाता है। यह होल्डर जो रहता है यह कॉपर या कॉपर के एलॉय का बनाया जाता है जो इलेक्ट्रोड को पकड़ने और उसे वेल्डिंग सेट के केबल द्वारा जोड़ने के काम आता है। और आपको पता होगा कि यह एक प्लास की तरह उपकरण होता है। Shielded metal आर्क वेल्डिंग में डिपोजिशन रेट कितना होता है? तो Shielded metal आर्क वेल्डिंग में जो वेल्डिंग डिपोजिशन रेट होता है वह होता है दशमलव पाँच से दो के जी पर हावर होता है। और इस वेल्डिंग में सुरक्षा शील्डिंग गैस से की जाती है। वेल्डिंग टॉर्च के द्वारा आर्गन, हीलियम व कार्बन डाइऑक्साइड जैसे गैस इस्तेमाल की जाती हैं क्योंकि ये किसी के साथ क्रिया नहीं करती हैं और यह पूरी तरह से उदासीन गैस भी होता है।
अब है एक सौ पचपन नंबर क्वेश्चन कि Shielded Metal Arc Welding में इलेक्ट्रोड का कौन सा एंगल सबसे उपयुक्त रहता है? तीस डिग्री, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस। तो Shielded Metal Arc Welding में इलेक्ट्रोड का जो एंगल सबसे ज़्यादा उपयुक्त रहता है वह रहता है पैंतालीस डिग्री। अब एक सौ छप्पन नंबर क्वेश्चन कि रेलवे अनुप्रयोग में किस वेल्डिंग द्वारा बिल्डअप प्रक्रिया को संपन्न किया जाता है? Submarine arc welding, manual metal arc welding, plasma arc welding, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो रेलवे अनुप्रयोग में जिस वेल्डिंग द्वारा बिल्डअप प्रक्रिया को संपन्न किया जाता है वह रहता है मैनुअल मेटल आर्क वेल्डिंग। यह प्रक्रम सस्ता, आसान व साधारण उपयोगों के लिए आवश्यक मजबूती प्रदान करने वाला प्रक्रम है। इसमें फ्लक्स कोटेड इलेक्ट्रोड वाला प्रयोग किया जाता है। बिल्डअप प्रक्रिया में पहले से किए गए वेल्डिंग को रिपेयर करने के लिए किया जाता है। एक सौ सत्तावन नंबर क्वेश्चन है, स्टेलाइटिंग में कौन सी विधि प्रयोग लाई जाती है? ऑक्सी एसिटिलीन विधि, मेटालिक आर्क विधि, इनर्ट गैस वेल्डिंग विधि, उपरोक्त सभी। तो स्टेलाइटिंग में जो विधि हम लोग यूज करते हैं वह विधि रहता है ऑक्सी एसिटिलीन विधि, मेटालिक आर्क विधि और इनर्ट गैस वेल्डिंग विधि, यह सभी रहता है। तो यहाँ पे डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अब है अगला क्वेश्चन, कोरेजन का कारण क्या है? तो कोरेजन का क्या कारण होता है? कोरोजन का, तो कोरोजन यानी कि संक्षारण का क्या कारण है? ऑक्सीडेशन, एब्रेजन, कार्बनीकरण, इरोजन। तो कोरोजन का जो मेन कारण होता है वह होता है ऑक्सीडेशन। तो कोरोजन का कारण ऑक्सीडेशन होता है। जंग एक धातु के गुणों का विनाश है क्योंकि इसके पर्यावरण के साथ एक प्रतिक्रिया होती है। यह अंततः अपने भवन या आवेदन को संभावित रूप से गंभीर नुकसान पहुंचाता है और मरम्मत के लिए बहुत महंगा होता है। एक सौ उनसठ नंबर क्वेश्चन है कि वोल्टेज कंट्रोल का उपयोग किया जाता है कंट्यूर वेल्डिंग में, इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग में, इलेक्ट्रॉन गैस वेल्डिंग में, उपरोक्त सभी में। तो वोल्टेज कंट्रोल का जो उपयोग किया जाता है यह कंट्यूर वेल्डिंग में करते हैं। तो कंट्यूर वेल्डिंग में हम लोग वोल्टेज कंट्रोल का यूज करते हैं। तो वोल्टेज कंट्रोल कंट्यूर वेल्डिंग में करते हैं। अर्थ क्लैंप किस पदार्थ का बना होता है? तो देखिए जो अर्थ क्लैंप रहता है यह आपका तांबा यानी कि सीयू का, कॉपर का बना होता है। गाइड ट्यूब किस धातु की बनी होती है? कॉपर, एल्युमिनियम, स्टील, उपरोक्त सभी। तो जो गाइड ट्यूब होता है यह स्टील का बनाया जाता है और गाइड ट्यूब बहुत मजबूत होता है।
एक सौ बासठ नंबर क्वेश्चन है, जब टैक वेल्ड का बैक सिरा निप्पल के बीच में स्थापित होता है तो उसे किससे विस्थापित किया जाता है? इलेक्ट्रोड से, स्पेसर वायर या भी दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जब टैक वेल्ड का बैक सिरा निप्पल के बीच में स्थित होता है तो स्पेस वाशर को विस्थापित किया जाता है। तो यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, स्पेस वाशर। दो कार्यखंडों को वेल्ड करने से पहले कुछ जगहों पर टैक दिया जाता है ताकि अंतिम वेल्डिंग पूरा होने तक घटकों को उचित स्थान, संरेखण और दूरी में पकड़ा जा सके। एक सौ तिरसठ नंबर क्वेश्चन है कि टैक वेल्ड प्लेट की मोटाई होती है तीन से चार गुने के बीच, पाँच से छः गुने के बीच, सात से आठ गुने के बीच, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो टैक वेल्ड प्लेट की जो मोटाई होती है यह होता है तीन से चार गुने के बीच में। टैक वेल्डिंग का उपयोग बिना फिक्सचर और कार्यखंड पर प्रयोग किया जाता है। टैक वेल्ड छोटा वेल्ड होता है। टैक वेल्ड का प्रयोग किया जाता है असेंबली की सहायता हेतु, वेल्डिंग सहायता हेतु, बीड एकत्रित करने हेतु, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो टैक वेल्ड का जो हम लोग प्रयोग करते हैं वह असेंबली की सहायता हेतु करते हैं और टैक वेल्ड से असेंबली को होल्ड किया जाता है तथा सही स्थान में लोकेट भी किया जाता है। तीन एम एम मोटाई की मृदु इस्पात प्लेट के लिए बट ज्वाइंट में टैक वेल्ड की पिच कितनी होती है? दो सौ एम एम, सौ एम एम, डेढ़ सौ एम एम, ढाई सौ एम एम। यह हमारा आई ओ एफ अप्रेंटिस फिटर दो हज़ार सत्रह में आया हुआ क्वेश्चन है। तो तीन एम एम मोटाई की मृदु इस्पात प्लेट के लिए बट ज्वाइंट में टैक वेल्ड की जो पिच होनी चाहिए वह पिच रहता है डेढ़ सौ एम एम का। तो यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, डेढ़ सौ एम एम। बट जोड़ में जोड़े जाने वाले किनारे आप आमने सामने रखे जाते हैं। तीन एम एम मोटी चादरों के किनारे को तिरछा नहीं किया जाता है। एक सौ छियासठ नंबर क्वेश्चन है, टैक वेल्ड प्रक्रिया में धारा का प्रवाह कितना होना चाहिए? तो टैक वेल्ड प्रक्रिया में जो धारा का प्रवाह होना चाहिए वह डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर एम्पियर का होना चाहिए। टैक वेल्डिंग का मुख्य प्रयोग क्या है? प्रेशर वेजल वेल्डिंग, पतली चादरों की वेल्डिंग, पाइप वेल्डिंग, मोटी चादरों की वेल्डिंग। तो टैक वेल्डिंग का जो मुख्य अनुप्रयोग होता है वह रहता है प्रेशर वेजल वेल्डिंग। तो प्रेशर वेजल में गैस या तरल को उच्च दाब पर स्टोर करने और स्थानांतरित करने के लिए कई उद्योगों में उपयोग किया जाता है। एक सौ अड़सठ नंबर क्वेश्चन है कि प्लेट वेल्डिंग की तुलना में पाइप वेल्डिंग होती है जटिल प्रक्रिया, सरल प्रक्रिया, समान प्रक्रिया, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो प्लेट वेल्डिंग की तुलना में जो पाइप वेल्डिंग होता है यह आपका एक जटिल प्रक्रिया होता है और प्लेट वेल्डिंग को स्ट्रक्चर वेल्डिंग तथा पाइप वेल्डिंग को प्रेशर वेल्डिंग कहते हैं।
169 नंबर क्वेश्चन है, प्रदर्शित वेल्डिंग का नाम बताइए। ये जो वेल्डिंग है इसका नाम बताना है। Uphill welding, downhill welding, leftward welding, rightward welding. तो ये होता है डाउन हिल वेल्डिंग। तो चित्र में जो प्रदर्शित है वह वेल्डिंग डाउन हिल वेल्डिंग दिखाया गया है। डाउन हिल वेल्डिंग में ऊपर से नीचे वेल्ड करते हैं। यह वेल्डिंग पतले कार्यखंड के लिए उपयुक्त है। अपहिल वेल्डिंग में नीचे से ऊपर की ओर वेल्ड करते हैं। अपहिल वेल्डिंग मोटे कार्यखंड के लिए प्रयोग किया जाता है। रिंग का कार्य क्या है? पेनिट्रेशन प्राप्त करना, स्पैटर व स्लैग को रोकना, ए और बी दोनों उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए जो रिंग का कार्य होता है वह पेनिट्रेशन प्राप्त करना और स्पैटर व स्लैग को रोकना होता है। तो यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब इसके आगे का वीडियो हम लोग देखेंगे कल। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.